इस वीडियो में हम rational numbers की डेसिमल एक्सपेंशन के बारे में पढ़ेंगे। जो भी Real numbers होते हैं सबकी कुछ डेसिमल एक्सपेंशन होती है, चाहे वो रैशनल हो चाहे वो इर्रैशनल हो। जो rational numbers होते हैं उनकी डेसिमल एक्सपेंशन या तो टर्मिनेटिंग हो सकती है या फिर नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग हो सकती है। जो इर्रैशनल numbers होते हैं उनकी डेसिमल एक्सपेंशन नॉन टर्मिनेटिंग भी होती है और साथ ही साथ नॉन रिपीटिंग भी होती है। इस वीडियो में हम सिर्फ rational numbers की डेसिमल एक्सपेंशन के ऊपर फोकस करेंगे। तो rational numbers की डेसिमल एक्सपेंशन कौन सी दो तरह की होती है? या तो वो टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन हो सकती है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये होता है कि उसका डेसिमल एक्सपेंशन एक पॉइंट पर जाके रुक जाएगा। दैट इज 1.2 को अगर आप देखेंगे तो 2 के बाद यहाँ पे डेसिमल के आगे कोई भी नंबर्स नहीं है, या फिर ये ज़ीरो हो गए हैं। 2 के आगे के सारे डेसिमल के पॉइंट्स ज़ीरो हैं। दूसरा एग्जाम्पल 69.7328। अब ये कहीं तक भी जा सकते हैं डेसिमल के बाद नंबर्स, लेकिन हमारी कंडीशन बस ये है कि इनको कहीं पे जाके रुक जाना है। जो भी इस तरह के rational numbers होंगे हम बोलेंगे कि उनकी एक टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है। दूसरी हो जाती है non terminating but repeating decimal expansion. यहाँ पे रिपीटिंग इंपॉर्टेंट है। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि कुछ rational numbers ऐसे भी हो सकते हैं जिनकी डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग तो नहीं है, दैट इज उनकी डेसिमल एक्सपेंशन कहीं पर भी नहीं रुकेगी और आगे चलती ही जाएगी, लेकिन उनके डेसिमल एक्सपेंशन में जो नंबर्स होंगे डेसिमल के बाद वो एक रिपीटिंग पैटर्न फॉलो करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आप ये वाला नंबर देखें 0.333 एंड सो ऑन, इसका क्या मतलब है कि डेसिमल के बाद 3 आगे तक बढ़ता जा रहा है और ये कहीं पर भी ख़त्म नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या रिपीट हो रहा है? यहाँ पे 3 रिपीट हो रहा है। और इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि 0.333 and so on can also be equal to 0.3 bar. यहाँ पे 3 के ऊपर हम एक बार लगाते हैं ये सिग्निफाई करने के लिए कि 3 वाली जो चीज़ है वो बार बार रिपीट हो रही है। जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो है 17.828282 एंड सो ऑन। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि ये कहीं भी नहीं रुक रहा है और यहाँ पर भी एक ऐसी चीज़ है जो बार बार रिपीट होती जा रही है। वो कौन सी चीज़ है? वो है 82 वाली टर्म। 82 ही बार बार रिपीट होता जा रहा है। तो इसको मैं लिख सकती हूँ 17.82 बार। 82 के ऊपर बार है मतलब 8 और 2, 2 दोनों रिपीट होते जा रहे हैं। तो ये तो हो गया rational numbers की दो तरह की डेसिमल एक्सपेंशन। अब हम ये चाहते हैं कि हम ये पता लगाएं कि हमें कब ये वाली डेसिमल एक्सपेंशन मिलेगी और कब ये वाली डेसिमल एक्सपेंशन मिलेगी। अब हमें ये पता है कि हर rational number p upon q के फॉर्म में होता है, जहाँ पे p और q दोनों ही इंटीजर्स होते हैं।
तो हमें अब ये पता लगाना है कि p by q कैसे होंगे ताकि वो हमें टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन दे पाए या फिर वो हमें नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन दे पाए। तो अब हम ये देखते हैं। तो हमें rational numbers की डेसिमल एक्सपेंशन मिलती कहाँ से है? हमें ये पता है कि कोई भी rational number p upon q के फॉर्म में लिखा जा सकता है, जहाँ पे p और q दोनों को प्राइम होते हैं। अब अगर हम यहाँ पे p को q से एक्चुअली डिवाइड करके देखें तो हमें पता लगेगा कि rational number की डेसिमल एक्सपेंशन कैसी है। तो हम इसका एक कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया फोर अपॉन थ्री। अब यहाँ पे अगर मैं फोर को थ्री से डिवाइड करूँगी तो मेरे पास इस तरह से रिजल्ट आएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास बार बार रिमाइंडर वन रिपीट हो रहा है, जिसके कारण इसका डेसिमल एक्सपेंशन भी रिपीट होता हुआ नजर आ रहा है, that is one point three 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 and so on. एक नेक्स्ट एग्जाम्पल हम देखते हैं वन अपॉन एट का। अब यहाँ पर अगर आप वन को एट से डिवाइड करेंगे तो आप ये देखेंगे कि इस डिवीजन को परफॉर्म करते हुए रिमाइंडर एक पॉइंट के बाद ज़ीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि आगे हमें परफॉर्म करने की ज़रूरत ही नहीं है। अब यहाँ पर से मेरे पास एक टर्मिनेटिंग रिजल्ट आ जाता है, दैट इज 0.125। एक थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं जहाँ पे हम वन अपॉन सेवन देख रहे हैं। अब अगर आप वन को सेवन से डिवाइड करेंगे तो आप ये देखेंगे कि इस केस में भी आप कितना भी डिवीजन करते जाएं रिमाइंडर कभी भी ज़ीरो नहीं मिलेगा आपको। इसका मतलब ये है कि ये भी आपको एक टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन तो नहीं दे सकता। अब अगर आप इसका डेसिमल परफॉर्म करेंगे तो आपको दिखेगा कि पहले रिमाइंडर वन आया, फिर थ्री आया, फिर टू आया, इस तरह से कुछ कुछ आता जाएगा। लेकिन एक पॉइंट के बाद आपके पास फिर से रिमाइंडर वन आ जाएगा। और अगर रिमाइंडर फिर से वन आ गया, इसका क्या मतलब हुआ कि फिर से ये सारी चीज़ें रिपीट होती जाएंगी और फिर से ये सारी चीज़ें भी रिपीट होती जाएंगी। तो इस केस में भी आपको एक आपको एक नॉन टर्मिनेटिंग पर रिपीटिंग रिजल्ट मिल जाएगा, दैट इज 0.142857 और इस पूरी चीज़ के ऊपर बार। तो अब यहाँ से आपको ये समझ में आया कि डिवीजन किस तरह से परफॉर्म हो रहा है वो हमें बताएगा कि डेसिमल एक्सपेंशन कैसी है। अब यहाँ पर आपको ये भी नज़र आ रहा है कि ये चीज़ Q के ऊपर डिपेंड कर रही है, ना कि P के ऊपर। क्यों? क्योंकि आपने यहाँ पे भी वन को डिवाइड किया है, यहाँ पे भी वन को डिवाइड किया है, लेकिन आपके पास एक केस में रिजल्ट आया है टर्मिनेटिंग और एक केस में रिजल्ट आया है नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। क्यों? क्योंकि दोनों केसेस में डिनोमिनेटर्स अलग हैं। दैट मीन्स अब हमको क्या पता लग गया, हमें ये पता लग गया कि जो डेसिमल एक्सपेंशन है वो p अपॉन q में से q के ऊपर डिपेंड कर रही है। अब हम देखते हैं कि डेसिमल एक्सपेंशन q के ऊपर कैसे डिपेंड करती है।